हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो आज से पहले ना तो आपने देखी होगी और ना ही बनाई होगी, और एक बार देखने के बाद इसे हफ्ते में गारंटी से दो बार तो ज़रूर से ही बनाना चाहेंगे। तो चलिए देर किस बात की, शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए आज हम इस्तेमाल कर रहे हैं तुरई का। तुरई, तोरी, नैनुआ सब इसे अलग-अलग नाम से जानते हैं। आपके यहाँ इसे क्या कहा जाता है आप कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर से बताइएगा। तो मैंने यहाँ पर तुरई ली है, काफ़ी कच्ची तोरी है, आप देख ही सकते हैं। ये
गर्मियों के सीज़न में आती है और खूब हेल्दी होती है, तो खूब खानी चाहिए। तो चलिए इसे छील लेते हैं। यहाँ पर आज मैं नाश्ता सिर्फ एक ही तोरी से बना रही हूँ, आप चाहे तो यहाँ पर दो, तीन, चार जितने भी इसे नाश्ता बनाना चाहे आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर इसको छील कर इस तरीके से हम छोटे-छोटे पीसेज में कट कर लेंगे। जितना हो सके उतने छोटे पीसेज आप यहाँ पर करें। तो आप देख ही सकते हैं जितने छोटे पीसेज में मैं कट कर रही हूँ उस हिसाब से ही आपको यहाँ पर पीसेस कट करने हैं। तो चलिए सारी तोरी हमारे यहाँ पर कट कर हो गई है तैयार इस तरीके से। अब इसमें मिक्स करेंगे हम कुछ बेसिक से इंग्रेडिएंट, जिसमें है एक चौथाई चम्मच कुटी हुई मिर्च। आप यहाँ पर चिली फ्लेक्स या फिर रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। साथ में डालेंगे एक चुटकी हल्दी। हल्दी पाउडर बहुत कम मात्रा में डालना है, सिर्फ हम इसको एक हल्का सा रंग देने के लिए डाल रहे हैं। साथ में डालेंगे एक चौथाई चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच ही जाएगा हमारा इसमें कच्चा जीरा। आप यहाँ पर हल्का सा फ्लेवर अजवाइन का भी दे सकते हैं अगर आप अजवाइन खाना पसंद करते हैं। और साथ में ही डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करने से पहले हम इसमें ऐड कर लेते हैं थोड़ा सा टमाटर। टमाटर आप अपने हिसाब से यहाँ आधा या एक पूरा ले सकते हैं। साथ में डाली है कुछ हरी मिर्ची, एक या दो कट कर कर, और साथ में ही डालेंगे हम यहाँ पर एक प्याज। प्याज को हमने यहाँ पर बारीक कट कर लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम यहाँ एक मिक्स दे देंगे। जो मसाले हैं और हमारी तुरई है आपस में अच्छे से रच बस जाए, इस तरीके से हमें मिक्स देंगे। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा कप चावल का आटा, बल्कि आधा कप से भी थोड़ा ही कम लिया है मैंने चावल का आटा। और जितना चावल का आटा है उसका आधा हमने डाला यहाँ पर बेसन, यानी कि अगर साढ़े तीन चम्मच चावल का आटा है तो दो चम्मच हमारे यहाँ पर बेसन है। और साथ में डाली है धनिया पत्ती। और यहाँ पर पहले थोड़ा पानी डालेंगे और इसको मिक्स दे देंगे, क्योंकि हमने इसमें नमक डाला है। और नमक डालने से जो तोरी है वो पानी रिलीज़ करती है। तोरी में अपना काफ़ी अच्छा खासा पानी होता है। तो अभी ये पेस्ट गाढ़ा लग रहा है मुझको यहाँ पर, तो मैं अभी इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी। बिल्कुल थोड़ा ही पानी हमें ऐड करना है। इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो ज़्यादा पतली नहीं चाहिए, बिल्कुल इसी तरीके का ये परफेक्ट बैटर बनकर हमारा तैयार हो गया। तो चलते हैं गैस की तरफ। अब गैस पे रख लेंगे हम एक पैन या तवा। आपके पास अगर सादा तवा हो उस पर भी ये नाश्ता आराम से बन जाएगा। बस थोड़ा सा इस तरीके से तेल से ग्रीस कर लीजिएगा नीचे और बैटर को एक बार घुमाकर अच्छे से दो चमचे बैटर डाल के बस इस तरीके से आप तली में फैला दीजिए। जितनी आपकी तली है या फिर अगर आप तवे पे बना रहे हैं तो ज़्यादा बड़ा ना फैलाकर सिर्फ इतनी ही साइज़ का आप इसे फैलाएं। और ये देख सकते हैं जैसे हमने ये तोरी से बना रहे हैं तो साइड से थोड़ी जो तोरी के पीसेज हैं उनको हम इस तरीके से स्पैचुला से सेट कर देंगे। अगर करना चाहें तो करें, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, ये आराम से नाश्ता बनकर हमारा फिर भी तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए जब नीचे से ये थोड़ी सी परत हमारी सिकने लगे तो साइड से हम इसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे। ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, नहीं भी डालेंगे तब भी ये आराम से बन जाएगा। बस इसको ढककर हम कम से कम एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे और उसके बाद ढक्कन हटाकर देखेंगे। आप देख ही सकते हैं जो ऊपर की परत है ये भी हमारी अच्छे से सूख गई है और नीचे से तो ये हमारे अच्छे से सीख ही चुका होगा। तो चलिए इसको अब चेक कर लेते हैं। चेक करने से पहले ऊपर से कुछ बूंदे तेल की डाल देते हैं जिससे कि हम इसे पलटे तो जो ये वाली साइड है ये भी हमारी अच्छे से क्रिस्प हो जाए। तो चलिए इसको पलट देते हैं और ये देखिए कितना मज़े का हमारा तोरी का नाश्ता बनकर हो गया रेडी। सच में दोस्तों जो तोरी नहीं खाते ना, जिन्हें तोरी पसंद नहीं है सब्जी में या किसी भी चीज़ में, वो इस नाश्ते को भाग भाग कर क्या दौड़ दौड़ कर खाएंगे। और बस दूसरी साइड से भी इसी तरीके से हम इसको ऐसे घुमा घुमा के सेक लेंगे। दूसरी साइड भी हमारी अच्छे से क्रिस्प हो जाए। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। अगर आपको थोड़ा सा क्रिस्पीनेस ज़्यादा पसंद है तो आप इस नाश्ते को दोनों साइड से थोड़ा ज़्यादा सेक लीजिए और अगर आप ज़्यादा क्रिस्प नहीं खाते तो ये इतना बहुत है। तो चलिए सारा नाश्ता हम इसी तरीके से बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो पीस बनाए हैं और आप देख ही सकते हैं, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। बहुत टेम्पटिंग नाश्ता बनाया है और सच में बनने के बाद ना बिल्कुल नहीं बचा था, बिल्कुल भी नहीं। और खाया भी किसने? बच्चों ने। जी हाँ, बच्चों ने। बच्चों को ये नाश्ता इतना पसंद आएगा कि आप खुद से इस नाश्ते को हफ्ते में दो से तीन बार बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि बच्चे तोरी सीधे सीधे नहीं खाते। आप उनको इस नाश्ते में खिला सकते हैं। आप बच्चों के लंच टिफ़िन या हस्बैंड के लंच बॉक्स में भी इस नाश्ते को दे सकते हैं। तो आज की रेसिपी अगर आई हो पसंद तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.